गुड मॉलिंग नाम सज्जादन सारी है आप तमाम लोगों को आदाब करता हूँ वेलकम करता हूँ मरहाबा चैनल देखे आज का टॉपिक है कि बलेक कोफी पीने के क्या-क्या प्रेहें और आज अब सद्धिया शुरू होने वाली है और इस मौसम में बलेक कोफी बहुत ही क्योंकि चाय के अंदर ठोड़ ठंडा पनती है और कोफी के अंदर तुरंद एनरजी देने वाले चाहिए होती है बहुत ही ज्यादा प्रेहें अगर आप नहीं जानते हैं इसके बारे माँ पुरी बास सुनिया ऐसे में कोफी के जो शौकीन जो होते हैं लोग शौक से पीत हैं उसको भूत खुशी होगी क्या इसके अंदर कितनी सारे फायदेमंद है और सहत मंद भू सकती है यह बहुत अच्छा सहत के लिए बहुत फायदेमंद है इसमें पाए जाना वाला कैफीन शरीर को जिस्म को तुरंद इनर्जी क्या प्राप्ट करता है कितनी अची प्रचिकी बात तुरंद ही और इनसान थकावा मेहसुच करता है तो क्या कोफी पार को फिला ना कोफी पीते स्क्नाइब क्यफीन होता है है मगर यहीं केफीन का मातरा ज्यादा हो जाए तो फिर हमें वह ज्यादा दें डियाक्षन कंपण्पानी जो है ने ने काफीन नेचरुरल तरीके चितना उतना ही है तो इसमें ज्यादा भी प्रोप्लम नहीं दिन में 2-3 चार बार भी प्लिब सकते हैं दूत के सकते हैं जैसे कि जानकार कहते हैं इसको बात मन है तो बिलेक कोफी से लिवर के इसलिए कोफी जरूर पीना चाहिए बिलेक कोफी अगर आपको लिवर को बचाना है और लिवर के कैंसर से बचना है तो बिलेक को भी जरूर पीजिए ठीक है रिपोर्ट का नुसार बताते हैं कोफी एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर है वहाँ वेरी गुट क्या मस्त है यह टू डाइबिटीज और परकेशन रोग से बचाव करने में सहाजा मददगार है वेरी गुट कितने अच्छी बात है हम कोफी पी रहे हैं एक तरह खाना समझ के खाय रहे हैं और साथ में बोटी के लिए बहुत सारे फाइदे भी हो रही है और डॉक्टर भी डॉक्टर के म वाला शुरू से ही कहते हैं बीना चीनी के पीओ मगर कैफीन ज्यादा अगर ना लें आप तो आप चीनी मिलाईए ताकि कम हो जाए उसका असर है ना अब कैफीन के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊँगा कि कैफीन क्या है इसको कितना लेना चाहिए और ज्यादा आने से क्या इसका साइड इफेक्ट है वो जरू सुनिएगा इसलिए चैनल को जरू सबसार करके रखें और यह भी पता चला है बलेक कोफी वजन कम करने में भी मदद करता है वजन कम करने कैसे मिसाल के तोर पे आप कोफी एक गिलास बनाईए अब कोफी बनाने की तरीका भी बहुत अ नहीं होता तुरंद ही गरम पाने मिडालो मिलाओ पी जाओ हाँ थोड़ा सा अगर आप उपर नीचे करते हैं गिलासों से बोलते हैं फैट करना उसमें आक्सिजन का मात्राइज ज्यादा जाता है तो उसमें पीने में मज़ा आता है उसमें निबु डाल लीजी आप ठीक ह और फिर काफी पी लिजिए दिन में तीन बार काफी पीजिए निभी डाल के देखिए कितने बेतरी इंसाब को वजन कम होता चला जाएगा तो यह हमारे रही आज की बलेक कोफी के फायदे और गैनोडर्मा अगर कोफी में हो तो और फी ज्यादा बढ़ जाता गैनोडर्मा लियोसिटम किंग आफ हर वो तमाम जड़ी पर उटे गराजा जो है इसके बारे आम जानते ही होंगे इसलिए बहतर है कि हमेशा और गानिक वाली कोफी और वो भी और गानिक वाली मश्रूम गैनोडर्मा ही मिला हुआ यूज कीजिए जिससे कि आपकी बोड़ी से टॉक्सिन भी निकले जहरे पता तो दूरो इसकीन में चमक भी आए गैनोडर्मा इसकीन चमक आती है बहुत ज्यादा फाइदेमां गैनोडर्मा लिंग जी कॉपी में होती है इसलिए यह फाइदेमांद है कई गुना ज्यादा बढ़ जाते हैं तो मेरा मश्वरा यह अ अगर आपको मंगाना है लिंग जी कोफी तो आप इस नंबर पर मेरा जी वार्ट सब नंबर दिख रहा है इस नंबर पर आप कॉल कीजिए संबर कीजिए घर बैठे मंगाईए देश भी देश हर जगह समगाईए थैंकियो शुक्रिया पूरे वीडियो सुनने के लिए अगर और अगर आप शादी के रिष्टे ही रिष्टे ढूंड रहे हैं मुसलिम लड़के हिंदू इसाय सीख लड़के लड़कियों के रिष्टा ढूंड रहे हैं अच्छे शरी खांदान में तो यह जो दिख रहा है नाम उम्र लंबाई रंग बरादरी कहां रहते हैं क्या काम करते हैं और अर्बू अर्भी एंग्रीश वगरा वगरा क्या पढ़овор लिकर हैं यह कैसे रिष्टा चाहिए कहां की चाहिए इसारी बाते आप मेरे वर्ट सन्मर पर लिखे और लिखने के बात Japan की रिष्टा चाहिए उस हिसाब से मैं रिष्टा पस पहुंझ जाता तो जिसको ऐसे ही बाइड़ोटा वाला लड़का चाहिए या इसे ही लड़की चाहिए तो वह हम से संपर करते हैं फिर उसको मैं कॉल कॉन्फरेंज करके बात करा देता हूं जब आपस में हो जाती तशली तब फिर एड्रेस देता हूं एक दूसरे को और फ़न नमर देता आपस में वह लोग आते जाते मिलते जुलते चानमिन करते हमारा अगा मितनाई अगर आप वाके में खायश में दे तो जल्दी संपर करें थेंक्यू शुक्रिया